जब बाचीत के दोरान ट्रंप ने इमरान की लेली मौच डोनाल ट्रंप और इमरान खान के बेच आखिर क्या बात हुई अमेरिका दोरे पर गए पाकिस्टान के प्रदहन मंद्रे इमरान खान ने सेयुकत राष्ट्रो महसभा के सत्तर में हिस्सा लेने से पहले अमेर की राष्टपती डोनाल ट्रम्प से मुलाकात की इस मुलाकात के बाद दोनों ने ता पस्तरकारों से भी मुखातिब हुए इस दोरान कई मौकी आए जब डोनाल ट्रम्प ने अपनी बातों और जवाबों से इमरान खान की मौच ली दरसल राश्टपती ट्रम्प से मुलाकात के दौरान इमरान खान ने कहा कि मैं आपसे अफगानिस्तान पर बात करना चाहता हूँ अफगानिस्तान हमारे लिए एक बड़ा मुद्दा है क्योंकि अफगानिस्तान में स्थिर्टा का मतलब है पाकिस्तान में भी स्थिर्टा इसके अलावा हम पाकिस्तान की तीनों पडोसी अफगानिस्तान, इरान और भारत के बारे में भी बात करना चाते हैं फिर क्या था? इमरान के इस बात पर ट्रॉम्प ने कटाक्ष करते हुए कहा? वो बहुत ही दोस्ताना पडोसियों के बीच में रहते हैं. ट्रॉम्प के इस बात पर वहां मौजूद लोगों ने जमकर ठाहके लगा दिये. दोनों निताओं के इस प्रेस कॉन्फरेंस के दौ पहला मौका नहीं था जब ट्रॉम्प इस तरह से इमरान खान की मौक्ष लेते नजर आए. इस दौरान वहां मौजूद एक पाक पत्रकार ने कश्मीर पर सवाल किये तो उस पर अमेर की राश्पती ना सिर्फ उस पत्रकार को बुरी तरह जिड़क दिया, बल्कि इमरान स यहां तक पूछ लिया कि ऐसे रिपोर्टर आपको मिलते कहां से हैं? इस पर पाकिस्तानी प्रधान मंत्री जेब गए, जो उनके चेहरे और हाव-भाव से सब साही हो रहा था. हाला कि यह पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान की इस तरह से इंटरनेशनली बेज़ती हुई इससे पहले भी कई वाको पर पाकिस्तान अपनी उल जलूल हरकतों से अपनी फजीहत करा चुका है। आपको बताने कि जमू कश्मीर से धारा 370 हताने के भारत के फैसले के बाद से पाकिस्तान बौक लाया हुआ है। वो ना सिर्फ दुनिया के तमाम मंचों पर कश्मीर का राग अलाप रहा है बलकि भारत के खिलाफ फट्जी खबरों का सहरा लेकर प्रोपगेंडा भी कर रहा है। इससे पहले वो संयुक्त राष्ट मानवदिकार परिशत में भी भारत को कट घरे में खड़ा करने की कोशिश कर चुके हैं। लेकिन इम्रान की इस कोशिश पर पानी फिर गया। पाकिस्तान को इसके लिए संयुक्त राष्ट में न्यूंतन समर्थन भी हासिल नहीं हो सका। इसके अलावा वो दुनिया के तमाम देशों के चौकट पर मदद की भीग मांग चुका है। लेकिन किसी भी देश ने उसके कंधे पर हाथ देना मुनासिर न प्याखे इंडिया न्यूस्वारी की भूर।